बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम जिस जगह पर मौजूद हैं इसे Pakistan का दूसरा बड़ा railway station कहते हैं। ये railway station है खानेवाल और इसे khanewal railway junction भी कहा जाता है। आइए चलकर आपको मुकम्मल इसका विज़िट कराते हैं। ये सामने कुली खड़े हुए हैं लाल वर्दी में, जो कि लोगों का सामान उठाते हैं और इस तरफ से आते हुए ये ऊपर एक पुल चढ़ना पड़ता है railway station तक आते हुए। ये railway station का पुल है जो कि बहुत ही खूबसूरत है और इस साइड पे इस साइड पे वो रेलवे की बोगियां खड़ी हैं।
जैसे ही रेलगाड़ी railway station पर पहुंचती है, छाबड़ी वाले, फेरी वाले अपने आप को तैयार कर लेते हैं और ग्राहक की तवज्जो हासिल करने के लिए आवाज़ें लगाते हैं। यहाँ से कुछ मुसाफिर उतरते हैं, कुछ अपने लिए बोतल, पानी, बिस्किट और कुछ और पार्सल लेते हैं, जैसे कि आप इस वीडियो में देख रहे हैं। ये रेलवे अपने ट्रैक पे आके खड़ी हो गई है और यहाँ से मुसाफिर उतरना शुरू हो गए हैं। और जैसे ही मुसाफिर उतरते हैं, छाबड़ी वाले उनके करीब आके आवाज़ें लगाते हैं और अपनी चीज़ें सेल करते हैं। एक खूबसूरत मंज़र है ये एक रेलवे प्लेटफार्म का। ये देखें, यहाँ से मुसाफिर उतर रहे हैं और छाबड़ी वाले रेलवे के अंदर जा रहे हैं। ये Pakistan का दूसरा बड़ा railway station है, जहाँ पर गाड़ी आधे घंटे के लिए रुकती है और मुसाफिर अपनी ज़रूरियात को पूरा करते हैं। और यहाँ पर एक ख़ास पोजीशन में पानी के नल लगाए गए हैं और ये पानी टॉयलेट्स के लिए इस्तेमाल होता है, जैसे कि आप देख रहे हैं। इसको पाइप्स के ज़रिए इस नल में फ़िट किया जाता है, फिर उस पानी को स्टोर कर। ये जो आपको सामने नज़र आ रही हैं ये चिमनियाँ हैं। ये railway station काफ़ी पुराना है और इसको दोबारा रेनोवेट करके बनाया गया है और ये पार्टीशन से भी पहले का है।
फ़लस्तीन से इजहार यकजहती के लिए फ़लस्तीन का झंडा लगाया गया है। इसके साथ मुख्तलिफ़ ऑफिस शुरू हो जाते हैं, जिसमें से पहला ऑफिस है ट्रेन सुपरवाइज़र का और उसी के साथ है station सुप्रिटेंडेंट का। एक छोटी सी कैंटीन, जनरेटर रूम। इस station की ख़ास बात यह है कि यहाँ पर सफाई का ख़ास इंतज़ाम किया गया है, साफ़ सुथरा है और मुसाफिरों के बैठने के लिए खुली जगह मौजूद है। और ये स्टोर हैं, station स्टोर हो गया। और यहाँ पर लोग मोबाइल को चार्जिंग करवा रहे हैं। और ये मोबाइल चार्जिंग पॉइंट है, ये स्टाफ के लिए है। और ये छत बनाई गई है ताकि गर्मियों में लोगों को तकलीफ़ ना हो। और ये बॉक्स रूम है जिसके अंदर बड़े बड़े बॉक्स रखे गए हैं। और इसी के साथ ये बर्फ़ का डिपो है, यहाँ पर बर्फ़ दस्तयाब होती है। यहाँ पर एक बहुत ही खूबसूरत मस्जिद है जिसको उन्नीस सौ सत्तावन के अंदर तामीर करवाया गया। ये खानेवाल उन्नीस सौ सत्तावन में मुल्तान की एक तहसील थी।